असलाम अलेकुम वीवर्स वैलकम इन बीनिश का टिफिन आज बनने जा रहा है आज हम बनाने जा रहे हैं चीज स्लाइसेज जो के मैं आपको बिल्कुल इजी मैथड के साथ सिखाऊंगी चीज स्लाइसेज और बहुत ही कम इंग्रीडियंट के साथ तो चलिए स्टार्ट करत है सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले में अपको इंग्रीडियंट बता दू यहां पर लिया है मैंने 3 कप जो है मिलके कहें फुलlagen मिलक आपको पैके का मिल्क नहीं लेना यहां पर लिया है मैंने 1 tablespoon सिर्का अगर lemon और अप्शनल है अगर lemon है आपके पास लेमन भी यूज कर सकते हैं मैंने यहां पर सिर्का लिया है 1 tablespoon white vinegar pinch of yellow food color यहां पर मैं यहां पर मैं यहां पर मैं यूज नहीं कर रहीं यहां फाराल का problem आजाता है इसलि यहां पर मैं अगर-अगर powder यूज चीजों के लिए आपको measurement cup और spoon की जरूरत है क्योंकि आपर measurement बहुत जरूरी हैं यहां पर सब चीजों के लिए आप measurement जो है cup यूज कीजिएगा और spoon यूज कीजिएगा क्योंकि इसमें measurement की बहुत जरूरत है वर्णा आपकी recipe अच्छी नहीं बनेगी तो प्लीज आप इसको घर के spoon जो हमारे डेली यूज के होते हैं उससे measurement नहीं कीजिएगा measuring cup और measuring spoon से ही इसके सारे ingredient हम लेंगे तो चलिए हम recipe start करते हैं सबसे पहले हम measure करके 2 cup जो है milk ले लेंगे यह one cup पॉट में हम डालेंगे यह हम यह हमारे हो गए two cup पर हमारे पास one cup बज़ गया है इसको हम बाद में यूज करेंगे अब हम इसको गरम होने के लिए रख देंगे थोड़ा सा यह नीम गरम हो जाएगा तो हम सिर्के से इसको करडल करेंगे मिल्क जो है गरम हो गया, अब इसमें थोड़ा करके सिर्का एड्ड करते जाएंगे, बिल्कुल एक साथ नहीं डालेगा, देख लेंगे हम इसको, कि करड्ल हो रहा है या नहीं फिर हम और एड्ड करते जाएंगे इसको, एक साथ नहीं डालना है अगर हमारा यह वन टी स्पून से ही कर्डल हो रहा है तो हम फिर वन टी स्पून ही डालेंगे यहां पर यह मिल्क जो है कर्डल हो गया है अब हम इसको फ्लेम आफ कर देंगे अब मैं आपको नेक्स स्टैप बदा दियो अब हम इसको किसी चन्नी की मदद से चान लेंगे जो चीज निकली है हमारी चैप्रेड हुई है इसको हम अच्छी तरह से इसका पानी हम निकाल देंगे इसको अच्छी तरह और इसमें थोड़ा सा हम इसका पानी हम बिल्कुल ड्राय कर लेंगे और इसमें हम हाफ कप पानी ओपर से और डालेंगे ताकि यह सिर्के का जो टैस्ट है वो खतम हो जाए अब इसका अच्छी तरह इसको पानी बिल्कुल ड्राय करके इसमें से निकाल कर फिर मैं आप चीज का जो लंब सा बनावा था जब हमने निकाली थी इसका पानी अटाके तो हमने इसको एक प्लेट में निकालके हाथ की मदद से इस तरह से इसको इस तरह से ही चूरा-चूरा चोटे चोटे पार्ट कर लिया है अब मैं आपको नेक्स स्टाप बताती है अब जो बाकी अब हमने एक पॉट लिया है और जो बाकी का दो कब हमने चीज में यूज कर लिया और एक कब जो बचाता उसको हम इस पॉट में डाल देंगे की अब हम इसमें चीज करेंगे इसको अंची से मिक्स करेंगे इसको हम इतना मिक्स करेंगे जो चीज डालीये के छीज जो है मिल्क में डिल्कुल डिल्ड हो चाह слово हाँ इस तरह से हम यह सारी चीज है नागी इसको 20 मिल्क में दिर Azam Sorry अभी मिल्क में 7 स्थी मिल्क में कहते स्थिचों तो मिल्क भिनाएं काम छोड़ा रहा है तोड़ा थिक होता जा तो अब हम फ्लेम जब ओफ कर देंगे और इसको हम थंडा होने के बाद ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे हमने लिदेस को ब्लेंड कर लिया वेटर को अब एक स्मूध सा टेक्स्ट्म आ गया इसमें इसमें जो इसका लंप्स थे जो चीजे के वह खतम हो गाए है अब इसमें इस टाइम हम यूज़ करेंगे अगर-अगर पौडर हाफ टी स्पूल इसको हम एड़ कर लेंगे क्विकली ताकि लंप्स ना बने अब इसमें फूट कलर एड़ करेंगे फूट कलर को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे चीज स्लाइब से बस्ट एक लेंगे अब हम इस को एक invers जो प्लेट है अब थन्डा हो गया है कर दूट कर लेंगे 600 पीसश में कट कर लेंग입니다 और फिर मैं आपको प्लेट में सर्फ करके बताती हूं उसका फाइनल लुक होम मेड चीज स्लाइसेज रेडि हैं देखे इस तरह से ये ये देखें इस तरह से ये रेडि है अब इसको आप बर्गर में यूज करें या सैंड्विचेज में यूज करें इसी मैधर्ड है आप अगर आपको मेरी चीज स्लाइस की रेसिपी अच्छी लगिए तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलिएगा फिर मिलते हैं एक और जबर्दस यामी रेसिपी के साथ अलाहाफिज